लिक्विड को लेना है एक लीटर और एक लीटर में आपको डालना है पाँच लीटर पानी। दोस्तों प्रकृति ने हमें बहुत ऐसे चीज़ें दिए हैं जिन्हें अगर यूज करके हम अपने पौधे को हेल्दी बना सकते हैं। आप देख रहे हैं आपके सामने ये दोस्तों छिलका, और ये ऐसा छिलका है ना दोस्तों, इस छिलके का fertilizer बना के बहुत लोग तो दोस्तों केवल इसी छिलके का fertilizer बना के अपने पौधे को हेल्दी बनाते हैं। यहाँ तक कि बहुत गार्डनर ऐसे हैं जो जिसे ये जो छिलका देख रहे हैं, जो जो देख रहे हैं जो छिलका है, इस छिलके से और ये सब छिलके सभी छिलके को मिला के fertilizer बनाते हैं और fertilizer बना के दोस्तों केवल इसी को यूज करते हैं, ना विटामिन, ना मिनरल्स, ना माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, ना केमिकल, ना एनपीके, कोई भी चीज यूज नहीं करते। केवल ओनली वन केवल इसी का liquid fertilizer और इसी का ड्राई fertilizer, यही दोनों यूज करके अपने पौधे को वे हेल्दी रखते हैं। और यहाँ तक साढ़े चार सौ पौधे उनके छत पे है। मैं बता दूं आपको कि ये जो देख रहे हैं ना जो छिलके, ये छिलके में अगर मैं पोषक तत्वों की बात करूँ ना तो इसमें कैल्शियम है, यहाँ तक कि फास्फोरस है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, जिंक है, सोडियम है, प्रोटीन है और विटामिन की तो बात ही मत करिए। विटामिन की बात करूँ तो विटामिन ए है, विटामिन बी वन है, बी टू है, बी थ्री है, यहाँ तक कि विटामिन बी फाइव भी है और बी सिक्स भी और बी नाइन भी और यहाँ तक विटामिन सी भी पाया जाता है। दोस्तों प्रचुर मात्रा में इसमें पाया जाता है सब पोषक तत्व, और ये सभी पोषक तत्व हमारे पौधे के लिए बहुत ही दोस्तों उपयोगी होते हैं और इस समय ये आसानी से मिल जाएंगे। दोस्तों जो छिलका देख रहे हैं ना, ये, ये जो छिलका है ये मोरिंगो का, जैसे ड्रम स्टिक बोलते हैं, सहजन बोलते हैं, इस समय जो उसका फली होता है वो फली के दे, आप देख सकते हैं, देखिए फली जो छिलका निकलता है उस छिलके का liquid fertilizer अगर बना के यूज करते हैं तो रिस्पांस आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगा। मैं बता दूं आपको कि अगर उसको फूल वाले पौधे पे यूज करते हैं तो ज्यादा मात्रा में फूल आना शुरू हो जाएगा। अगर फल वाले पौधे पे यूज करते हैं तो ज्यादा मात्रा में फल आएगा, फल में शाइनिंग आएगा, क्योंकि इसमें कैल्शियम भी है और कैल्शियम और फास्फोरस भी है और फास्फोरस मैग्नीशियम भी इसमें पाया जाता है। दोस्तों जाहिर सी बात है कि ये एलिमेंट अगर पौधे पर हम यूज करते हैं तो रिस्पांस बहुत अच्छा मिलता है। दोस्तों आपको बताएंगे कि इस वीडियो में जो घरों में जो छिलके निकलते हैं और खास तौर से छिलके में जो इस मौसम में ये चल रहा है अप्रैल का समय, और अप्रैल में सहजन हर घरों में आ रहा होगा सब्जी बनने के लिए, तो वो छील के बनाते होंगे, उस छिलके का आप बनाइए liquid fertilizer. दोस्तों बस एक बार बना के यूज करिए और उसके बाद तो जो kitchen waste जो घरों से निकलता है वो तो दोस्तों हर दिन निकलता है, और उसका आप ड्राई चाहेंगे तो आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से इसका ड्राई fertilizer भी बना सकते हैं, बना के अपने पौधे को यूज कर सकते हैं। जैसे kitchen waste जो कंपोस्ट होता है दोस्तों उसी को बात कर रहे हैं और उसी को बनाते हैं, बना के यूज करते हैं, तो आपको अलग से कंपोस्ट जैसे vermi compost, cow dung compost, leaf compost देने का आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही बढ़िया काम करता है। तो आइए आपको बताते हैं कि इस fertilizer को कैसे बनाते हैं। सबसे पहले छिलके को दोस्तों आपको इकट्ठा कर लेना है। जो भी छिलका आपके घरों में से निकल रहा है और दोस्तों उसको दो से तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन का इकट्ठा कर लीजिए। इकट्ठा कर लेंगे, देखो इसे कैसे सूख जाएगा। लेकिन दोस्तों इसको सूखने से कोई दिक्कत नहीं है, सूख जाएगा फिर भी इसका liquid fertilizer बेहतरीन बनेगा, रिस्पांस अच्छा मिलेगा। और ये तो ये तो आपको घर से हर दिन निकलता है, इसको आप हर दिन आप चाहें तो इसको kitchen waste जो कंपोस्ट है ड्राई वाला उसका आप तैयार कर सकते हैं। एक ले लीजिए ग्रो बैग, ग्रो बैग में या गमले में, कंटेनर में डालते जाइए, उसको ऊपर नीचे करते जाइए। उसके बाद देखेंगे थोड़ा टाइम लगेगा, डिकम्पोज हो जाएगा और उसको दोस्तों आप अपने गमलों की मिट्टी में गुड़ाई करके दे सकते हैं। तो इसकी बात करते हैं लिक्विड की। दोस्तों तो दोनों को हम मिक्स करते रहे और दोस्तों दोनों को मिक्स करने के बाद इसको हमको बनाना है। तो दोस्तों इसको बनाने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको दो तरह से बन सकता है। एक तो आप सादा पानी में इसको बना सकते हैं, या आपके पास वेस्ट डिकम्पोजर का पानी होगा तो वेस्ट डिकम्पोजर के पानी में भी आप बना सकते हैं। दोनों तरीका आपको हम बता रहे हैं, जो आपको सूटेबल लगे उसमें आप तैयार कर सकते हैं। हम बता दें आपको कि दोस्तों हम ऑलरेडी इसको बना के रखे हुए हैं, आपको हम दिखाते हैं। जैसे आप ध्यान से आप देखिए, देखिए ऑलरेडी ये मेरा बन के ये तैयार है। और दोस्तों एक चीज़ इसमें है, थोड़ी सी इसमें स्मेल आती है और इसको थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, ऐसी जगह इसको आप रखिएगा जहाँ पे दोस्तों गार्डन में रख देंगे तो अच्छी बात रहेगी, क्योंकि इसमें से स्मेल आती है, कुछ ज़्यादा ही इसमें स्मेल आती है और इसको ढक के रखिएगा गार्डन में। कैसे बनाना ध्यान दीजिए। अगर आपको दोस्तों सादे पानी में इसको बनाना है तो सादे पानी आप ले लीजिए, दस लीटर ले लीजिए पानी, और दस लीटर पानी में कुछ इस तरीके से एक टोकरी भर के इतना आप ले लीजिए छिलका, घर का छिलका, और ये खासतौर से ड्रम स्टिक, उसमें इसका छिलका ज़्यादा मात्रा में होना चाहिए। और देखिए दस लीटर पानी में आप डाल दीजिए। अगर आपके पास वेस्ट डिकम्पोजर का पानी हो तो सादे पानी को हटा के वेस्ट डिकम्पोजर के पानी में भी डाल सकते हैं, ये आपको ध्यान रहे। उसके बाद इसमें आपको कम से कम दोस्तों सौ से डेढ़ सौ ग्राम तक इसमें आपको गुड़ डालना है। गुड़ डालिए और डाल के इसको घोल दीजिए। और दोस्तों घोलने के बाद इसको कुछ इस तरीके से इसको दबा के इसको मिक्स कर दीजिए और मिक्स करने के बाद इसको ढक दीजिए। और ढकने के बाद दोस्तों कम से कम आपको एक सप्ताह तक इसको रख देना है। हाँ, एक चीज़ और है दोस्तों, हर दिन आप इस तरीके से हटाइए और हटाने के बाद इसको आप किसी डंडे के माध्यम से आप ये मिक्स करते रहिए, या दोस्तों हो सके तो आप मास्क पहन लीजिए क्योंकि इसमें स्मेल आएगी, एक दिन बाद ही स्मेल आना इसमें शुरू हो जाएगी, ये आपको ध्यान देना है। हाँ दोस्तों स्मेल तो आएगी, लेकिन इसका जो लिक्विड है ना पौधे के लिए बहुत ही बेहतरीन काम करता है। उसके बाद काम ये करना है आपको कि अगर वेस्ट डिकम्पोजर का पानी बना रहे हैं तो उसमें गुड़ आप स्किप कर देना, उसको नहीं डालना, सेम प्रोसेस वही रहेगा। एक सप्ताह बाद दोस्तों ये बन के हो जाएगा तैयार। देखिए कुछ इस तरीके से, आप इसे कलर देखिए, इस तरीके से बन के हो जाएगा तैयार। कैसे इसको यूज करना है ध्यान दीजिए आप। देखिए सबसे पहले दोस्तों इसको छान लेते हैं हम। देखिए इसको हम छान लेते हैं। दोस्तों एक चीज आपको बता दें कि इसको छिड़काव नहीं करना है, केवल मिट्टी में ही यूज करना है। इसको आप नोट कर लीजिएगा, गलती ना करेगा छिड़काव करने का।
देखिए इसको हम छान लिए। अब आपको बताते हैं कि जो ये बचा हुआ भाग है ना, इसमें पानी डाल के इसको और तैयार कर सकते हैं अगर ज़रूरत होगी तो दोबारा के लिए। लेकिन दोस्तों ये ध्यान रहे कि एक बार इसको यूज करते हैं तो दोबारा आप पंद्रह दिन बाद ही आपको यूज करना है, उसके पहले आप ना यूज करिए, क्योंकि ये हल्का फुल्का नहीं, बहुत ही स्ट्रांग liquid fertilizer तैयार हो रहा है बन के। अगर आपके पास kitchen waste compost आप तैयार कर रहे होंगे तो उसी में करना क्या है कि इसको आप डाल दीजिए और डाल के इसको मिक्स कर दीजिए। आइए आपको बताते हैं कि इसको कैसे यूज करते हैं। यूज करने के लिए इसको ले, लिक्विड को लेना है एक लीटर और एक लीटर में आपको डालना है पाँच लीटर पानी। देखिए हम दस लीटर ले लेते हैं पानी और दस लीटर पानी में हम डाल लेते हैं ये दो लीटर। देखिए दो लीटर हमने डाल दिया। अब दोस्तों इसको हम यूज कर देते हैं। तो इसको देने के लिए चाहे मिट्टी में पौधा लगा रखें या गमले में या ग्रो बैग में, कंटेनर में, किसी में दे सकते हैं। और उस एक बात मात्रा की दोस्तों आप पौधे के हिसाब से मात्रा को आप घटा और बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस जब भी दीजिए तो ध्यान आपको ये देना है कि उसकी मिट्टी की कर लीजिए गुड़ाई, और गुड़ाई करने के बाद देते हैं तो दोस्तों उस fertilizer का रिस्पांस और बढ़िया मिल जाता है। और ऐसे दोस्तों देते हैं तो जल्दी रिजल्ट आपको अच्छा नहीं मिलता है। देखिए इसका, इसका प्रयोग हम सौ पीस वाले पौधे पे भी कर सकते हैं। ऐसी बात नहीं है दोस्तों इसको इंडोर पौधे में नहीं करना, सभी पौधे में करना है, कोई दिक्कत नहीं, रिस्पांस बहुत बढ़िया मिलेगा। इंडोर पौधे भी दोस्तों उसको भी पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है और इसमें कोई ऐसी खास बात नहीं है कि इसको अगर यूज करेंगे तो फंगस लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, सभी पौधे भी यूज करना है। हर तरह के पौधे आपके पास होंगे सब पे यूज करिए। जो पौधा दोस्तों ग्रोथ कंडीशन पर हो उसको भी यूज करिए, जो फल फूल की कंडीशन पर हो उसको भी यूज करिए, जो यहाँ तक कि फ्लावर कंडीशन पर होगा उसको भी यूज करिए। हर कंडीशन पे इसको यूज करिए, रिस्पांस आपको बहुत ही बढ़िया दोस्तों मिलेगा। दोस्तों इसको स्टोर आप ना करिएगा, हाँ ख़राब नहीं होगा अगर इसको रख देंगे पंद्रह बीस दिन एक महीना तक तो दोस्तों ये फंगस लग जाएगा ऊपर, जिसे लगेगा फंगस नुमा लगेगा, एक लेयर जम जाएगा और कभी कभी देखेंगे तो उसमें दोस्तों ढोला भी पड़ जाएंगे। लेकिन दोस्तों वो ख़राब नहीं होगा, उसको छान के यूज आप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों स्मेल इसमें बहुत आती है, बहुत आती है, बर्दाश्त नहीं होगा। अगर गार्डन में रखेंगे तो पूरा घर महकने लगेगा। तो मीन्स मेरे कहने मतलब कि आप एक अनुमान लगा लीजिए कि हमारे पौधे को कितने लीटर पानी में पूरा पौधे में fertilizer हो जाएगा, तो उतना ही हिसाब से आप बना के एक बार यूज कर लीजिए। फिर दोबारा बनाना हो तो दोबारा एक सप्ताह पहले इसको रेडी कर दीजिए और उसके बाद फिर एक सप्ताह में बन जाएगा रेडी, तो उसके बाद इसको अपने पौधे में यूज कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आपको होता है कि इस एक बार लिक्विड और एक बार इसी का ड्राई फॉर्म, बस दोस्तों दोनों को यूज करते रहिए पंद्रह पंद्रह दिन पे। मैं जिनकी बात कर रहा था गार्डनर हैं, उनके पास साढ़े चार सौ पौधे हैं और केवल इसी को यूज करते हैं। और इतना उनका पौधा हेल्दी है कि फ्रूट प्लांट लगा रखे हैं, फ्लावर प्लांट भी है, सोफिश भी है, सब्जियां भी है, सभी लगा रखे हैं। केवल इसी का यूज करते हैं और किसी भी चीज़ का वो यूज बिल्कुल नहीं करते हैं। कभी उनका वीडियो हम लाएंगे अपने चैनल पे। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बस आपसे एक रिक्वेस्ट ये है कि इस लिक्विड को जब आप बनाने जाइएगा तो इसमें जो छिलका है, जो मोरिंगो का, सहजन का, ड्रम स्टिक का छिलका की मात्रा ज़्यादा कर लीजिएगा और ज़्यादा करके जो मैंने बताया प्रोसेस, उसी प्रोसेस से बनाइएगा। दोस्तों मिलते हैं न्यू वीडियो में टॉपिक के साथ। धन्यवाद।